हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक का जो report card है वो कैसे बनाया जाएगा। दोस्तों जैसा आपको पता है nayi shiksha niti आ चुकी है, जिसके तहत जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ में मल्टीपल सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं। जैसा आपको पता होगा जो स्ट्रीम का जो सिस्टम है वो पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया जाएगा। जो आपके जो साइंस वाले स्टूडेंट्स हैं अगर उनको आर्ट्स वाले सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है तो वो उस सब्जेक्ट को ले सकेंगे, और अगर कोई कॉमर्स वाला बच्चा है उसको इंटरेस्ट है आर्ट वाले सब्जेक्ट में तो वो बच्चा भी ले सकेगा। और दोस्तों जो आपका साइंस वाला बच्चा है उसको अगर कॉमर्स वाले में इंटरेस्ट है तो वो कॉमर्स वाला भी ले सकेगा। तो दोस्तों ये तो व्यवस्था कर दी गई कि हाँ स्ट्रीम बेस्ड सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया, जिससे जो भी बच्चे को जिस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है वो उस सब्जेक्ट को ले दिया ले सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर प्रश्न आता है कि report card कैसे बनाया जाएगा। तो दोस्तों report card को लेकर तीन पॉइंट कहे गए हैं, उसके बारे में हम आपको बताना चाहेंगे। दोस्तों फर्स्ट पॉइंट है आपका 360 डिग्री असेसमेंट अपनाया जाएगा। दोस्तों 3 डिग्री असेसमेंट में क्या अपनाया जाएगा वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों सेकंड पॉइंट में कहा गया है आपका कि जो स्टूडेंट्स को अंक दिए जाएंगे, जो भी आपके मार्क्स दिए जाएंगे वो तीन लोग देंगे। एक आपके टीचर देंगे, एक आप खुद देंगे अपने आप को मार्क्स, और तीसरे आपके जो सहपाठी होंगे, जो आपके साथ पढ़ रहे होंगे बच्चे, वो मार्क्स देंगे। अब दोस्तों तीसरा पॉइंट रखा गया है एकेडमिक प्लस प्रैक्टिकल को देखकर सारे मार्क्स आपको दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये तो हुई बात आपकी report card को लेकर। दोस्तों report card को लेकर जो भी इंफॉर्मेशन थी वो हमने आपको डिलीवर की। दोस्तों यदि आपका कोई प्रश्न है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो आप सभी लोग comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों उसका हम बहुत ही जल्द आपको रिप्लाई कर देंगे। और दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर आप प्रेस कर दें। प्रेस करते ही नोटिफिकेशन बेल आइकन उस पर प्रेस कर दें। आप ऐसा करेंगे तो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो आएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।